Hello students, welcome back to our channel. आज हम बात करेंगे physics के लाइट के important questions, कैसे क्वेश्चंस उसमें से पूछे जाते हैं और वो MCQ में तो आते ही आते हैं और साथ के साथ वो ना आपके बड़े क्वेश्चंस का भी एक पार्ट बनते हैं, बिकॉज वो ही आपकी नॉलेज वहाँ इम्पार्ट होती है। मैं अमित आज आप लोगों को बताऊंगा इन क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना है, इनके आंसर्स क्या होते हैं और ये क्वेश्चन कैसे होते हैं, ये सब देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, where should an object be placed in front of convex lens. यहाँ बात कर रहे हैं कॉन्वेक्स लेंस की। कॉन्वेक्स लेंस जो है कॉनकेव मिरर की तरह बिहेव करता है इमेज फॉर्मेशन में। To get real image of size of the size of the object. Object जितना बड़ा ही इमेज का साइज होना चाहिए, इसका ये कहना है। जो इमेज होती है वो रियल मिलती है आपकी कॉन्वेक्स लेंस में और वो ऑब्जेक्ट की साइज की तब मिलती है जब वो सी पे रखी जाए। सी क्या होता है बच्चों? ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ होता है। जब भी हमारा ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर मतलब सी पे रखा जाएगा तब उसका जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होता है उतनी ही बड़ी इमेज वहाँ हमें मिलती है, वो भी रियल मिलती है और इन्वर्टेड मिलती है। और यहाँ से हम कह सकते हैं कि उसका मैग्निफिकेशन होता है वन। तो इसलिए हम कहेंगे at twice the focal length. Option B will be your correct answer. इस तरीके से सोच के आप लोगों को आंसर करने हैं ऐसे क्वेश्चंस के। Find the angle of incidence and angle of reflection from the following diagram. ऐसा क्वेश्चन जब भी आते हैं जनरली बच्चे से गलत करके आते हैं। उसका रीज़न ये होता है कि जो भी यहाँ एंगल दिया होता है उसी के इक्वल वो क्या करते हैं, कंसिडर कर लेते हैं कि वही एंगल ऑफ इंसिडेंस है, उतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हो जाएगा और वो उसी को आंसर देते हैं। बच्चों ऐसा नहीं होता है। जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है वो होता है इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में। इट मीन्स यहाँ वाला, ये वाला एंगल होता है। और ये देखिए ये है नॉर्मल, ये वाली लाइन जो है ये नॉर्मल है और ये एंगल होता है 90, जिसमें से 35 इधर निकल गया तो ये बचा आपका 55। और जितना ये होगा उतना ही ये होगा। तो हम कह सकते हैं कि angle of incidence is 55 and angle of reflection is also 55। तो option B is your correct answer. और वैसे भी आप ये देखें कि जब भी ऐसे क्वेश्चन कर रहे होंगे तो हमेशा नॉर्मल पे आप लोगों को ध्यान रखना है। वेयर इज नॉर्मल, नॉर्मल से मिलता हुआ एंगल होता है ऑलवेज। इस बात को आपको माइंड में रखना है, तभी आपका आंसर सही आएगा। A spherical mirror and a thin spherical lens. Spherical mirror है हमारा और थिन स्फेरिकल लेंस है, have each a focal length of minus fifteen. देखिए बच्चों, जब भी आपका स्फेरिकल मिरर होगा और उसकी फोकल लेंथ नेगेटिव होगी तो वो हमेशा कॉनकेव मिरर ही होगा। कॉनकेव मिरर में ही आपकी फोकल लेंथ नेगेटिव होती है। जबकि अगर कॉनकेव की फोकल लेंथ नेगेटिव है तो कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ जो है वो पॉजिटिव होती है। तो कॉनकेव में हमेशा नेगेटिव रहेगा। तो आपसे कह रहे हैं the mirror and lens are likely to be.
मिरर लेंस जो है दोनों तीनों के दोनों के दोनों जो है कॉनकेव होंगे, तो कॉनकेव से आप याद रख सकते हैं। मिरर से याद रखिए कि मिरर में कॉनकेव जो है नेगेटिव फोकल लेंथ होती है, कॉन्वेक्स की पॉजिटिव होती है। अगर कॉनकेव की नेगेटिव है तो कॉनकेव की ही नेगेटिव रहेगी लेंस में भी। Which of the following lens would you prefer to use while reading small letters found in a dictionary? तो डिक्शनरी में जो भी लेटर आप देख रहे हैं, देखिए सबसे पहली बात तो क्या है, लेंस यूज़ कर रहे हैं तो ऐसा लेंस यूज़ करना पड़ेगा जिसमें ना सीधी इमेज बने। ये नहीं होना चाहिए कि भाई ठीक है उसमें इन्वर्टेड इमेज बन रही है। तो अब हमारे पास क्या है, सबसे मेन चीज़ जो है हमें ये देखना है कि उसकी जो फोकल लेंथ है वो 10 से कम होनी चाहिए, क्योंकि अगर मान लिया जो हमारा मिनिमम डिस्टेंस ऑफ विजन होता है दैट इज़ 20 सेंटीमीटर, तो इस तरीके से हमें लेना पड़ेगा। तो 50 सेंटीमीटर वाले तो हम नहीं ले सकते, ठीक है बच्चों। फिर उसके बाद अब आप देखें तो इसमें दो ऑप्शन बचते हैं, convex lens and concave lens. अब कॉन्वेक्स लेंस में क्या होता है और कॉनकेव लेंस में क्या होता है। कॉन्वेक्स लेंस में जब हम पास में रखते हैं, मतलब फोकल लेंथ से कम डिस्टेंस पे रखते हैं, तो सीधी इमेज मिलती है बड़े वाली, और हमें बड़ा करके ही उसको देखना पड़ेगा, तो इसलिए option C is your correct answer. An object is situated at a distance of F by two from convex lens. बच्चों देखो यहाँ जो ये डिस्टेंस है ये है ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, और ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा माइनस में होती है, तो minus F by two is your U. First thing is this, ये आपको मिल गया। अब ये नेगेटिव होता है from a convex lens. Convex lens जो होता है उसकी जो भी आपकी फोकल लेंथ होती है वो पॉजिटिव होती है, तो एफ को जो है हम यहाँ पॉजिटिव लेंगे। फोकल यू आपको मिल गया, एफ आपको मिल गया। अब आपसे पूछा डिस्टेंस ऑफ इमेज, एफ के रेस्पेक्ट में पूछा है, तो हम लिखेंगे वन अपॉन वी जो फॉर्मूला होता है that is one upon F plus one upon U in the case of lens. तो बच्चों जब इसको हम सोल्व कर रहे हैं तो एफ की जगह अब हमें क्या रखना है, एफ की जगह हम टू यू रख सकते हैं, इधर ये टू यू जाएगा लेकिन माइनस का टू यू, तो माइनस का टू यू रख सकते हैं और सोल्व कर सकते हैं। सब कुछ सोल्व करेंगे तो आपको मिलेगा v equals to minus F, जो कि ऑप्शन डी में दिया हुआ है। इस तरीके से आप MCQ को अटेम्प्ट करेंगे। नए सेशन के लिए कल तक का वेट कीजिए। Tomorrow you will get most important and another questions. Thanks to all, मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।